नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं Manchaha News. मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। और आज हम आपको जो चेहरे से मिलाने वाले हैं, इनकी हमेशा से भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में चर्चा काफ़ी रहती है और जब जब आते हैं तब तब बहुत कुछ करते हैं। जी हमारे साथ आज पावर स्टार Pawan Singh जी के टीम से विशाल जी जुड़ रहे हैं। चलिए स्वागत करते हैं, पूछते हैं होली में कितना गुलाल उड़ाने वाले हैं, कितना डीजे की बीट बढ़ेगी और भोजपुरिया फैंस कितना नाचेंगे। पहले स्वागत करते हैं भैया, बहुत स्वागत है आपका।
Thank you thank you नमस्ते।
कैसे हैं?
मैं बढ़िया एकदम, आप कैसे हैं?
मैं भी बढ़िया भैया। पटना में है, शूटिंग चल रही है भैया, कौन से गाने की शूटिंग चल रही है और कब धमाका होगा?
होगा भैया का गाना है अ, कोई ब्लू बीट नहीं बम music best one best one music है मुझे पता नहीं है।
Best one
गोल्डी भैया का कंपनी है उनका ही म्यूज़िक सॉन्ग है। रिलीज़ होगा अभी एक हफ़्ते के अंदर एक डेढ़ हफ़्ते के अंदर हो जाएगा। देखिए आप लोगों को मज़ा आएगा।
होली अपने शबाब पे है, रंग गुलाल ओढ़नी शुरू हो गई है और जब भोजपुरिया फैंस अक्सर ही पवन जी के गानों का इंतज़ार करते हैं, लेकिन अभी तक एक भी गाना रिलीज़ नहीं हुआ है। आप कितने एक्साइटेड हो कि जब पहला गाना आएगा तो, तो पूरा भोजपुरिया माहौल अलग ही लेवल पे होगा?
भैया का कोई भी गाना आता है भोजपुरी माहौल अलग लेवल पे होता है और शेर की एंट्री हमेशा लेट होती है तो कोई बात नहीं देर आएँगे दुरुस्त आएँगे।
हाँ भैया, कितने गाने हैं इस होली में टोटल जो एकदम एक के बाद बैक टू बैक आने वाले हैं?
है सात आठ गाने सात आठ गाने हैं जहाँ तक मुझे पता है सात आठ गाने हैं।
कितना अच्छा लग रहा है कि भोजपुरी में फ़िलहाल बहुत चीज़ें बदल गई है भैया, गाने की म्यूज़िक, लिरिक्स, और जब जब Pawan Singh जी की न, बारी आती है, उनका नाम आता है तो एक अलग ही स्वैग होता है और भोजपुरिया जो फैंस होते हैं वो झूमने के लिए भी तैयार होते हैं।
बहुत अच्छा लगता है। पवन भैया का एक ऑरा अलग है, वो एक अलग लेवल पे हर चीज़ को लेके जाते हैं। वो भोजपुरी, मुझे नहीं लगता है कि पवन भैया का अभी ऐसा है कुछ कि है भोजपुरी करेंगे, भोजपुरी की वजह से ही जाने जा रहे हैं। उनको आज की डेट में बॉलीवुड में भी लोग जानते हैं, उनको उनको इंडिया के बाहर भी लोग जानते हैं। अभी वो कील पॉल करके जो है वो उनके गाने पे रील बनाता है, तो उस अगर कोई इंसान उस लेवल तक पहुंच सकता है तो समझ लीजिए कि उनका कुछ ऐसा कोई कोई एक ऑरा सेट नहीं है।
गाने पे।
और किसी भी एक्टर का ना कोई जात होता है, ना कोई एक टेरिटरी होती है, उसका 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 पूरा वर्ल्ड होता है। वो कहीं भी जाएगा, कहीं भी काम करेगा, उसको लोग जहाँ जहाँ के लोग पसंद करेंगे, उसको वहाँ वहाँ के लोगों से प्यार मिलता है। तो पवन भैया का एक एक कोई टेरिटरी नहीं है, कोई एक वो नहीं है, उनका एक ऑरा इतना अच्छा है ना कि वो किसी भी फील्ड में काम करेंगे, वो काम उनका जमेगा और वो वो आग लगा देता है। तो कोई भी काम रहेगा उनका अच्छा ही रहता है।
थोड़ी बात आपसे कर लेते हैं, अभी बॉलीवुड कनेक्शन है, हाल ही में आपको एक सीरियल भी मिला हुआ है, उसका जिक्र भी आपने आके करा था, क्या चीज़ है, कब आएगा और उसमें आपकी जो रोल है वो किस तरह से फिल्माई गई है?
शो का नाम है लग जा गले, जी टी वी पर टेलीकास्ट होना स्टार्ट हो गया है। सेवेंथ ऑफ फेब से स्टार्ट हुआ है। शूट हम लोग कर रहे थे सेवेंथ ऑफ फेब से पहले से कर रहे थे, ट्वेंटी फोर्थ से शूट करना स्टार्ट किया था। <clears throat> और साढ़े छः बजे शाम को हर दिन, संडे मंडे ट्यूसडे कुछ नहीं, हर दिन आएगा वो, टेलीकास्ट होगा। आप लोग खूब सारा प्यार दीजिए उसको, सीरियल आपको बहुत अच्छा लगेगा। और जो मेरा कैरेक्टर है वो बहुत चैलेंजिंग कैरेक्टर है। अ, एक ढाबा, एक मतलब जो उसमें हीरोइन है, मेन लीड लड़की है जो तनिषा, उनका कैरेक्टर है, उनका एक ढाबा है ख़ुद का। तो उस ढाबे पे काम करने के लिए उनको एक लड़का चाहिए था। तो एक लड़का है जो बहुत उसको, उसके अंदर फिल्मी कीड़ा बहुत ज़्यादा है, वो हीरो बनना चाहता है बॉलीवुड में आकर के, हीरो नहीं तो कुछ मतलब बड़ा नाम कमाना चाहता है और सबका मन लगा के रखता है, तो वैसा कैरेक्टर है। तो उनको एक लड़का मिलता है उस तनिषा को, और वो लड़के का नाम है सूरज, जो मैं हूँ। और <clears throat> सूरज जो कैरेक्टर है वो फिल्मी दुनिया में आना चाहता है, बहुत बड़ा नाम कमाना चाहता है, पर पैसे नहीं है उसके पास, तो एक ढाबे पे काम करने लगता है। उस ढाबे पे काम करते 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 फिर उस बाकी सारे लोग उसको पसंद करने लगते हैं, क्योंकि वो बहुत पॉजिटिव लड़का है, बहुत बहुत ज़्यादा लोगों में प्यार बांटता है, तो सबको उसको पसंद करता है। फिर धीरे धीरे उसी वहाँ पे रहते रहते उसको किसी से प्यार होता है, उससे उसकी शादी हो जाती है। अब किससे होता है क्या होता है वो आप शो देखेंगे, आपको पता लगेगा। बहुत अच्छा।
कंट्रोवर्सी जब जब होती है तब तब आप भी बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं और अपना पूरी जो बात होती है वो फैंस तक पहुंचाते हैं। हाल ही में भी एक विवाद पवन जी और खेसारी जी को लेकर हो रही थी, जिसमें आपने भी अपना पक्ष रखा। इन सब चीज़ों को आप कैसे देखते हैं भैया? क्या इंडस्ट्रीज़ में इन सब चीज़ें होनी चाहिए या फिर बेहतर से बेहतर वर्क पे ध्यान देना चाहिए, फिल्मों पे काम करना चाहिए, कंटेंट पे काम करना चाहिए?
<coughs> देखिए, मैं किसी भी कंट्रोवर्सी में बढ़ चढ़ के हिस्सा नहीं लेता हूँ पहली बात, क्योंकि आ, बोलने वाले तो बहुत लोग कुछ बोलते हैं, बहुत बातें। मैं मैंने एक वीडियो बनाया था एक साल पहले, उसके बाद मैंने कुछ नहीं बनाया, एक दो वीडियोस बनाए थे मैंने, उसके बाद उसके बाद भी कितना कुछ बोला गया था किसी के बारे में भी, नाम नाम मैं नहीं लूँगा किसी का, लेकिन मैंने कभी किसी को कुछ नहीं बोला। जब मैंने सुना कि पवन भैया स्टेज पे कुछ बोले हैं, रिएक्शन दिए हैं कि मेरे बारे में किसी ने ऐसा बोला है और वो लोग आज कहीं से निकले, क्या सौ क्या सौ हाँ सोहरी सौरी में से निकले हैं, तो मैंने मुझे जब मैंने भैया के मुंह से रिएक्शन सुना तो मुझे बुरा लगा था, तो मैंने एक वीडियो बना दिया।
सॉरी ऐसा कुछ हाँ।
उसमें ना ही मैंने किसी को गाली दिया था, मैं मेरी मेरी है तो मेरी मेरी वैसी लैंग्वेज है, मैं शायद बोलता हूँ तो किसी को बुरा लग जाता है, बट मैंने एक हंसी मजाक में रोस्ट किया था, एक वीडियो बनाया था, लेकिन सामने से जो रिएक्शन दे रहे थे वो लोग गाली वाली दे रहे थे। मुझे ये सब अगर गाली गाली देखिए मैं जो कर रहा था वो ऑनलाइन, आपके अंदर टैलेंट है, आप भी ऑनलाइन आके रोस्ट करो मुझे। कैरी मिनाटी को जानते होंगे आप, वीडियोस बनाते हैं यूट्यूब पे, वो रोस्ट करता है, तो आप रोस्ट कीजिए। ये होता है ऑनलाइन फ़न कहा जाता है इसको, कि अगर हमने आपको कुछ बोला, आपने भी तो उधर से बोला था ना, आपने भी तो लड़ाई किया नहीं था, तो हमारे हमने भी बोल दिया। आपके अंदर टैलेंट है, आप भी बोलिए। आप लाइव आकर के अगर बोलेंगे कि मैं आपको मारूंगा गाली वाली, तो ये सब हमारा हमारा वो सब नहीं है, ये सब ऑफलाइन की चीज़ें हैं। आप आपको ऑनलाइन ऑनलाइन लड़ना है तो आप बोलिए, हम भी बोलेंगे। ऑफलाइन वाली बात मिलजुल के करेंगे, फिर फिर वो कोई बात नहीं, वो जब मिलजुल के करेंगे तो कर लेंगे। मुझे कोई शौक़ नहीं किसी कंट्रोवर्सी में पड़ने का। मेरी, मेरा लाइफ बहुत अच्छा है, मेरी, मेरा जो लाइफ स्टाइल है वो मुझे ये सब चीज़ें नहीं सिखाती हैं। पर हाँ, मैं जिस इंसान को मानता हूँ उसके साथ खड़ा रहता हूँ। अभी मैंने बहुत देखा, सब बोल रहे थे लाइव आकर के, कोई वीडियो में इंटरव्यू दे रहा है कि वो Pawan Singh का गाड़ी धोता है, वो Pawan Singh का स्पॉट बॉय है। मुझे मुझे मज़ा आ रहा था, मुझे हंसी मुझे हंसी आ रही थी। मैंने कहा चलो ठीक है, तुम लोग बोलो क्या चक्कर है, वो मेरे भैया हैं, मैं उनकी गाड़ी भी धो दूंगा, वो मुझे बोलेंगे तो मैं उनका मैं उनका सामान भी उठा लूँगा, उसमें क्या दिक्कत है।
कोई दिक्कत नहीं है।
आप अपने पापा को मानते हैं तो आप आपके पापा बोलेंगे आपको कि आप सामान उठाइए तो आप नहीं उठाएंगे, आप बोलेंगे गाड़ी धोनी तो गाड़ी नहीं धोएंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल उठाएंगे।
मैंने अपने पापा के बात बात सुन के मैंने बहुत सारा काम किया है, इसमें गलत काम गलत बात क्या है।
हर कोई करता है भैया। जी।
आप होंगे बहुत बड़े घर से कि आपके घर वाले बोलते होंगे कि ये काम करो तो आप मना कर देते होंगे, अरे नहीं मैं तो राजा हूँ, मैं नहीं करूँगा। हमारे घर में ऐसा हमको नहीं सिखाया गया। पवन भैया मुझे बोलेंगे तो मैं गाड़ी भी धो दूंगा, पवन भैया मुझे बोलेंगे <clears throat> सामान उठाएंगे मैं सामान भी उठा लूँगा, कोई चक्कर नहीं है। उसके लिए मुझे स्पॉट बॉय बोलिए आप, प्रोड्यूसर बोलिए, डायरेक्टर बोलिए, मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता है।
भैया लास्ट सवाल करते हैं, भोजपुरी फिल्मों का करियर आप कैसे देखते हैं भैया? क्योंकि अमूमन जो बहुत सारे जो कंटेंट रहते हैं वो कॉपी पेस्ट ही रहे हैं या फिर वो साउथ की रहे हैं, बॉलीवुड की रहे हैं। आप अपने नज़रिए से भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ की फ़िल्मों को कैसे देखते हैं? अभी तक कोई भी मल्टीप्लेक्सेस नहीं मिलती जगह और दूसरे राज्यों को देखो तो उनकी हर फिल्में वहाँ पे लगती है, तो स्पेशली भोजपुरी को लेकर आपकी क्या राय है?
देखिए भोज भोजपुरी एक बहुत बड़ी टेरिटरी है, इसलिए क्योंकि यूपी बिहार पूरा कवर करता है और यूपी बिहार जब दो मिल जाते हैं ना तो इससे बड़ा स्टेट कोई नहीं है।
कोई नहीं है।
तो यहाँ के लोग भोजपुरी पसंद करते हैं, बट कुछ लोग हैं जो बहुत सारी चीज़ें गंदी गंदी चीज़ें करते हैं भोजपुरी में। पर मेरा ऐसा मानना है, मैं भोजपुरी में अगर किसी चीज़ को मानता हूँ तो वो है पवन भैया। उन्होंने पूरी चीज़ को चेंज कर दिया। उनके जो गाने आते हैं लोगों को पसंद आते हैं। बाहर मेरी मेरे जो दोस्त हैं बॉलीवुड के, जो मेरे मेरे सीरियल के प्रोड्यूसर हैं, बहुत सारे लोग हैं, वो पवन भैया को जानते हैं। वो इसलिए जानते हैं क्योंकि वो उनके उनके अंदर वो टैलेंट है, वो चीज़ वो बोलते हैं, जो बोलते हैं उनका एक ऑरा है, वो कुछ बोलते हैं ना तो लोगों को वो चीज़ अट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो वो हर लोग उनको पसंद करते हैं। तो मैं अगर भोजपुरी में अगर किसी चीज़ को मानता हूँ तो वो पवन भैया को मानता हूँ। मैं पहले सुनता भी नहीं था, मुझे इसमें इसमें इस चीज़ को इस चीज़ को गलत वे में कोई मत ले कि मैं नहीं सुनता था तो मैं बहुत बड़ा सुपर स्टार हूँ, बॉलीवुड का कोई एक्टर हूँ। मैं मैं हर चीज़, मैं बहुत ज़मीन से जुड़ा हुआ हूँ। मैं मेरे मैं इतना फ्लेक्सिबल हूँ कि मैं अगर जिस जगह पे रहता हूँ मैं उसके अकॉर्डिंग मुझे ढलना आता है। अगर मैं गांव में हूँ तो मैं गांव के तरीके से रह लूँगा, अगर मैं शहर में हूँ तो शहर के तरीके से रह लूँगा, अगर मैं इंडिया के बाहर हूँ तो उस तरीके से भी रह लूँगा। तो ये ये मेरे अंदर है, तो इसको गलत वे में ना लें। मैं ऐसा मैं नहीं सुनता था भोजपुरी कभी भी। जब मैं पवन भैया से रहना स्टार्ट किया, मैं पवन भैया से मिला, सब कुछ मैं रहने लगा, सब कुछ दिखा, तब मुझे मैं गाना सुनना स्टार्ट किया पवन भैया का। तो मुझे भोजपुरी का मतलब मैं मानता हूँ सिर्फ पवन भैया। मुझे नहीं, अब अब इसमें ऐसा नहीं है, बहुत लोग हैं, बहुत से अच्छे अच्छे भी लोग हैं जो अच्छा कर रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे एक्ट्रेस में भी मुझे एक, एक दो लोग पसंद हैं। मुझे पहले बहुत अच्छी लगती थी अक्षरा सिंह, अभी भी अच्छी लगती है, लगती थी नहीं, अभी भी हैं अच्छी वो। मतलब उनको देख करके समझ में आता है कि हाँ मतलब एक भोजपुरी का ले, लेवल है, क्योंकि एक वो इंसान बोल बोलना बोलना सब बाद में आता है।
बिल्कुल।
एक एक होता है ना देख करके भी समझ में आता है इंसान को कि रहन सहन से वो कैसा दिखता है, वो क्या कर रहा है, क्या, तो वो जो समझ में आती है मुझे, वो मुझे गिने चुने दो तीन लोगों से ही समझ में आती है भोजपुरी में, जिसमें से यही लोग हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और बाकी तो आ, बाकी जो भी कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं, लेकिन बस मुझे ये मुझे ये लगता है कि थोड़ा गंदगी नहीं करना चाहिए। आज की डेट में सलमान खान, शाहरुख खान, इन लोग में भी लड़ाई हुई थी, बहस वहस हुई थी, लेकिन कभी देखा आपने कोई लाइव आकर के ये बोला, कोई लाइव आकर के बोला, लेकिन नहीं होता है यार ये बहुत, मतलब आप अगर एक लेवल पे पहुंच गए हैं तो आप अपने चेहरे को ऐसा मत बनाइए कि आप हर दो दो दिन पे लाइव आकर ये कुछ बोल दे रहे हैं, हर दो दिन पे लाइव आकर के उधर बोल दे रहे हैं।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल। नहीं, कभी नहीं। जी, जी, बिल्कुल।
थोड़ा एक वो मेंटेन कीजिए ना स्टैंडर्ड। इतना तो हम लोग भी नहीं आते हैं <laughs> लाइव, हम लोग भी नहीं बोलते, कुछ भी नहीं बोलते इतना तो। भैया को देख लीजिए, कभी रिएक्शन नहीं देते हैं, कभी कुछ नहीं, एकदम शांत रहते हैं।
कभी रिएक्शन
उनका वो नेचर है उनका, वो वैसे ही, ऐसा नहीं है किसी को दिखाने के लिए वो वो हैं ही। और मेरे से ज़्यादा आप लोग जानते होंगे, आप लोग ज़्यादा जुड़े हैं भोजपुरी से, आप लोग को बहुत अच्छे से पता होगा कि वो क्या बोलते हैं क्या नहीं बोलते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ऐसा है, मैं भोजपुरी में अगर कुछ मानता हूँ तो वो सिर्फ एक ही इंसान है। और भोजपुरी में क्या, वो बॉली बॉलीवुड में भी है, वो कहीं वो जिस चीज़ में जाएंगे वो वैसा ही ऑरा सेट करेंगे। और मुझे लोग सोचते हैं ना, यहाँ पे ये भी सोचते हैं सब कि इसको कुछ फ़ायदा होगा, ये काम करना चाहता है। ऐसा बताइए, आप लोग भी जानते होंगे, अगर मुझे भोजपुरी में काम करना होता तो मैं अभी तक कर रहा होता कि नहीं कर रहा होता?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल कर रहे हो।
मुझे मना कर देते भैया काम देने से, अगर मैं एक बार बोलूँ मुझे ये करना हो, मेरा मेरे ऐसे मेरा मन है मैं करूँगा कभी ना कभी।
नहीं।
भोजपुरी बहुत अच्छी बहुत अच्छी इंडस्ट्री है, मैं भी करूँगा। लेकिन मेरा ऐसा है कि मैं पहले मैं जिस फील्ड में आया हूँ, जहाँ पर मुझे स्ट्रगल ज़्यादा है, मैं वहाँ पर करना चाहता हूँ। मैं उसमें अपना नाम फेम जब मुझे मिल जाएगा उसके बाद मैं करूँगा ट्राई। तो ऐसा है, मैं अपने मैं काम के लिए ना ही किसी की चमचागिरी करता हूँ, ना ही किसी की चाटता हूँ। मुझे जिससे प्यार है, जिसको मैं मानता हूँ, मैं उसके लिए अपनी आवाज़ उठा देता हूँ, एक दो चीज़ें बोल देता हूँ, अब से वो भी छोड़ दिया हूँ, क्योंकि मैं बोलता हूँ कुछ तो लोग अलग वे में लेके जाते हैं। मेरी आदत है, मैं बोलता हूँ, मैं बोलूँगा, अगर मुझे कोई चीज़ बुरी लगेगी तो उसके बाद मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता तुम क्या सोचते हो क्या नहीं सोचते हो।
अच्छा लगा भैया आपसे बात करके। जाते-जाते हमारे दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे?
दर्शकों से ये बोलना चाहूँगा कि मैं मुझे तो कोई जानता भी नहीं था यूपी बिहार में, लेकिन पवन भैया की वजह से आप लोग मुझे जो प्यार देते हैं, जितना आप लोग मुझे सपोर्ट करते हैं, जो मुझे प्रेज़ करते हैं, हर वीडियोस को सपोर्ट करते हैं, उसके लिए धन्यवाद, thank you so much दिल से। और मेरा जो शो आ रहा है, स्टार्ट हुआ है एस डी टी वी पे, लग जा गले, उसको बहुत सारा प्यार दीजिए। आगे मेरा कैरेक्टर बहुत अच्छा जाने वाला है। आ, मैं एक दिन दो दिन के लिए आया था दीपक भैया और अमित भैया के भाई की, दीपक भैया की भांजी का और अमित भैया के भाई, भाई का शादी था, तो उसके लिए आया था। अभी वापस जा रहा हूँ कल, वापस मेरा शूट स्टार्ट हो जाएगा परसों से। तो आप लोग उसको खूब सारा प्यार दीजिए और दिल से धन्यवाद। आप लोग जो भी जितना भी मुझे सपोर्ट करते हैं, आगे से वीडियोस नहीं आएंगे, आगे से आप लोग मुझे टीवी पे देखिएगा।
Thank you so much भैया अपना बेहतरीन सा पल हमें देने के लिए। विशाल भैया थे जिन्होंने बताया किस तरह से भोजपुरी बदल रही है और जब इन्हें मौका मिलेगा और जब ये चाहेंगे तो भोजपुरी में भी एंट्री करेंगे, धमाका होगा, धमाल होगा। फिलहाल रंग गुलाल उड़ाने की तैयारी शुरू कर लीजिए, डीजे की बेट बढ़ा लीजिए, रिमाइंडर सेट कर लीजिए, क्योंकि कल सुबह सुबह पवन भैया के गाना आ रहे हैं, इसके बाद बैक टू बैक गाने आ रहे हैं। तो अपना ख्याल रखें, मुस्कुराते रहें। नमस्कार।